हेलो फ्रेंड्स, आप सभी कैसे हैं? आप सभी तमाम अभ्यर्थी जो लोग परीक्षा दे रहे हैं या वैसे अभ्यर्थी जो लोग परीक्षा दे चुके हैं, वो लोग कैसे अपना ctet december 2021 का आंसर की डाउनलोड कर सकते हैं, इसके बारे में मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं। आप सभी अभ्यर्थियों के मन में बहुत सारे डाउट्स हैं कि इस बार जो है आंसर की कैसे प्रोवाइड किया जाएगा, रिस्पांस कैसे लिया जाएगा, यानी कि आपत्ति जो है किस तरह लिया जाएगा, किस तरह से आंसर की जो है जारी की जाएगी। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पहले ऑफलाइन एग्जाम होती थी तो OMR sheet CTET के द्वारा जो है जारी किया जाता था, उसके बाद आंसर की जो है वो भी जारी किया जाता था। लेकिन इस बार किस तरह से आंसर की जारी की जाएगी, क्वेश्चन पेपर जो है आपकी जारी होगी या नहीं होगी, ये सारी बातें जो है इस वीडियो में बताई जाएगी। बहुत सारे डाउट्स उत्पन्न हो रहे हैं। वैसे अभ्यर्थी जो लोग परीक्षा दे चुके हैं वो लोग कैसे डाउनलोड करेंगे अपना क्वेश्चन पेपर, कैसे उन्हें पता चलेगा कि मैंने जो टिक किया है वो ये क्वेश्चन मैंने टिक किया है और CTET ने ये आंसर लिया है। तो मैं इस वीडियो में आप लोगों को पूरी अपडेट देने वाला हूं कि किस तरह से CTET की आंसर की आप डाउनलोड कर सकते हैं, किस प्रकार मिला सकते हैं और आपत्ति आप किस प्रकार दर्ज कर सकते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इस बार जो है CTET की परीक्षा ऑनलाइन ऑनलाइन ली जा रही है और आप सभी अभ्यर्थियों की आंसर की जो है ऑनलाइन ही जारी होगी पीडीएफ फॉर्म में, लेकिन आप सभी का क्वेश्चन पेपर जो है आंसर की के साथ ही जारी होगा। जी हाँ दोस्तों, पहले आप लोगों को क्वेश्चन पेपर जो है परीक्षा सेंटर पर मिल जाता था, आंसर की जो है पीडीएफ फॉर्म में आपको मिलती थी और आप आंसर मिला लेते थे। लेकिन इस बार जो है CTET क्वेश्चन पेपर के साथ साथ आंसर की भी एक ही साथ रिलीज करेगी। जैसे ही इसकी अपडेट आएगी आप लोगों को इन्फॉर्मेशन शेयर कर दिया जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में पूरी डाउट आपकी क्लियर की जाएगी, तो आप पूरे वीडियो को अंत तक देखते रहिए और जैसे ही आंसर की आएगी, जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा आप लोग को इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। तो अगर आप लोग CTET से जुड़ी हुई हर एक अपडेट सबसे अगर पहले अगर आप पाना चाहते हैं तो अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए और वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अभी जितनी भी परीक्षाएं ऑनलाइन हो रही है, चाहे आप यूजीसी नेट की हम बात करें या आपकी CTET परीक्षा जो सीबीएसई कंडक्ट करवा रही है या एनटीपीसी की परीक्षा रेलवे के द्वारा जो कंडक्ट करवाया जा रहा है, उन सभी परीक्षाएं उन सभी परीक्षाओं का आंसर की जो है ऑनलाइन जारी किया जाता है और क्वेश्चन पेपर भी जारी किया जाता है। इसी तरह सीटेट भी इस बार यही काम करेगी, आप लोगों के लिए क्वेश्चन पेपर और आंसर की प्रोवाइड करेगी। मॉडल के तौर पे मैंने एक क्वेश्चन पेपर लिया है जो ऑनलाइन परीक्षा हुई है और उसका क्वेश्चन पेपर आंसर की जो जारी किया गया है उसी के आधार पे ये वीडियो जो है आप लोगों के लिए सैंपल वीडियो बनाकर बताई जा रही है। दोस्तों, जैसे ही CTET answer की जारी करेगी, आप लोग जो है अपना क्वेश्चन पेपर और आंसर की डाउनलोड कर पाएंगे। कैसे डाउनलोड करेंगे तो आपको जो है अपने अकाउंट में अपने लॉगिन आईडी के माध्यम से आप अपने सीटेट अकाउंट में लॉगिन करेंगे। आप जैसे आप एडमिट कार्ड डाउनलोड किए थे उसी प्रकार से आंसर की और क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करने के लिए लॉगिन करना होगा। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे तो वहाँ पर आपका क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा, प्रिंट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे ही क्वेश्चन खुलेगा तो आपके समक्ष क्वेश्चन होगा, साथ में ऊपर में आपको आईडी मिलेगा, उसके बाद आपका नाम देखने को मिलेगा, उसके बाद आपकी परीक्षा कहाँ हुई है सो मिलेगा, उसके बाद परीक्षा की डेट वो भी मेंशन रहेगा, टाइप भी मेंशन रहेगा और सब्जेक्ट में आपका सीटेट एग्जाम यहाँ पर मेंशन रहेगा। उसके बाद क्वेश्चन पेपर आपका होगा, जिसमें पहला क्वेश्चन जो होगा सबसे पहले होगा। आप जो क्वेश्चन टच किए होंगे, सबसे पहली बात कि क्वेश्चन जो आपके समक्ष होगा उसके चार ऑप्शन जो है यहाँ पर दिए हुए होंगे। उन चारों ऑप्शनों में से जिस ऑप्शन पे आप टिक किए हुए होंगे वो भी आपको दिखाया जाएगा, यानी कि आपको बताया जाएगा कि आप कौन सा ऑप्शन जो है सेलेक्ट किए थे और सीटेट जो है कौन सी आंसर ले रही है ये भी वहाँ पर दे दिया जाएगा। देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है क्वेश्चन आईडी दिया हुआ है और ऑप्शन आईडी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। जो चार ऑप्शन है उसमें आप देखेंगे कि चार ऑप्शन में से किसी एक पर टिक लगा हुआ होगा। आप जिस ऑप्शन को टिक लगाए होंगे वो भी वहाँ पर दिखेगा कि आप जो है इस क्वेश्चन को टच किए हैं और आपने इस ऑप्शन को आंसर के रूप में सेलेक्ट किया है। देख सकते हैं यहाँ पर मेंशन कर दिया गया है चूजन ऑप्शन ए, तो आपने ऑप्शन ए को अपना आंसर के रूप में सेलेक्ट किया है, यानी कि आपने क्वेश्चन पढ़ा, आपके समक्ष चार ऑप्शन थे, उन ऑप्शनों में से आपने जो है ऑप्शन वन को सेलेक्ट किया और उसके बाद जो है CTET अपना आंसर की रिलीज करेगी कि फर्स्ट नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है एक है, दो है, तीन है, इस प्रकार से करके जो उसका राइट आंसर होगा वो प्रोवाइड कर दिया जाएगा, तो आप उसे मिला पाएंगे। तो CTET जो है क्वेश्चन पेपर जारी करेगी और क्वेश्चन पेपर के साथ साथ आंसर की भी अवेलेबल होगा। उस आंसर की के माध्यम से जो है आप अपने क्वेश्चन पेपर को भी देख पाएंगे। आप जो क्वेश्चन टच किए होंगे, जो क्वेश्चन जिस ऑप्शन को आप सोल्व किए होंगे उस ऑप्शन को भी दिखाया जाएगा कि आपने इस ऑप्शन को सेलेक्ट किया है। देख सकते हैं, दूसरा क्वेश्चन मैं दिखा देता हूं कि जैसे ये देख सकते हैं एक क्वेश्चन है, इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिसमें से यहाँ पर दिखाएगा कि चूजन ऑप्शन थ्री, यानी कि आपके द्वारा जो है ऑप्शन तीन सेलेक्ट किया गया है, आंसर आपने दिया है। और CTET जो है अपना आंसर की जारी करेगी, जिसमें वो बताएगी कि दो नंबर का आंसर जो है तीन है या दो है, जो भी होगा वो आंसर आपको प्रोवाइड कर देगी। आप उससे मैच कराएंगे और जो भी सही होगा वो आपका एक नंबर बढ़ जाएगा, जो गलत होगा वो आपका नंबर ऐड नहीं होगा। तो सिंपल वे है, सिंपल है, आप इससे आप मतलब समझ सकते हैं कि CTET जो है आंसर की प्रोवाइड करेगी, क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड करेगी और आप उससे मैच करा पाएंगे, आपका रिस्पॉन्स वहाँ पर दिखेगा और CTET जो है आपत्ति भी उस क्वेश्चन पर लेगी, उस आंसर पर लेगी। तो आप जो हैं क्वेश्चन पेपर और आंसर की पे आपत्ति भी दर्ज कर पाएंगे। आपत्ति जो है ऑनलाइन ही होगी, क्वेश्चन आईडीज़ और क्वेश्चन नंबर के माध्यम से जो है आप जो है आपत्ति दर्ज कर पाएंगे। तो क्वेश्चन CTET की जारी किया जाएगा, आंसर की जो है वो भी जारी किया जाएगा और आप जो है क्या रिस्पॉन्स दिए हैं, क्या आंसर टिक लगाए हैं, उसके आधार पे आप जो है अपना स्कोर जान पाएंगे। तो ये है अपडेट आप लोगों के लिए। दोस्तों जैसे ही CTET answer key जारी करती है आप लोगों को पूरी अपडेट बता दी जाएगी और क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना भी बताएगी, बता दिया जाएगा इस चैनल के माध्यम से। तो आप लोग जो है अगर CTET एग्ज़ाम से जुड़ी हुई आंसर की आपत्ति डाउनलोड करने से जुड़ी हर एक अपडेट सबसे पहले अगर आप पाना चाहते हैं, आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हो सके तो इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर भी कर दें।